दोस्तो नमस्कार, मैं reiki grand master and hypnotherapist Magan Singh from Mahendragarh, Haryana. दोस्तों, आपका फ्रीडम फ्रॉम डॉक्टर में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं रेकी से और हिप्नोथेरेपी से बहुत सी मानसिक बीमारियों का व सभी प्रकार की शारीरिक बीमारियों का, सभी प्रकार के दर्द का मैं इलाज करता हूँ रेकी से। इसमें न दवाई दी जाती है न कोई और कुछ दी जाती है। हम आपको घर बैठे हुए इस आधुनिक साइंस से हम आपका इलाज करते हैं बीमारियों का, सभी प्रकार की बीमारियों का, सभी प्रकार के दर्द का। आपके चाहे घुटनों का दर्द है, आपको गठिया का दर्द है, सर्वाइकल का दर्द है, आपका जाड़ दांत का दर्द है, आपके सिर में दर्द है, आपको चोट का दर्द है, या आप किसी भी प्रकार से आपको दर्द है, आपका दर्द हम घर बैठे हुए आपका दर्द को ठीक करते हैं। ये एक साइंस है, ये एक रेकी का चमत्कार है। इसके लिए मुझे केवल मरीज का फ़ोटो चाहिए होता है और उस फ़ोटो पर हम अपनी रेकी से उस पेशेंट का इलाज करते हैं और इसका तुरंत रिजल्ट मिलता है। मान लो आपको जाड़ दांत में दर्द है, इन्फेक्शन है आपका, केवल आपका 5-7 मिनट के अंदर आपका दर्द 80% 90% दर्द ख़त्म हो जाएगा और 24 घंटे में आपका पूरा इन्फेक्शन ख़त्म हो जाएगा। हर 12 घंटे के अंदर रेकी लेनी होती है हर बीमारी के अंदर। हम 12 घंटे के बाद, हर 12 घंटे के बाद मरीज़ को रेकी देते हैं। उसकी बीमारी हर रेकी के ऊपर ख़त्म होती जाती है, चाहे वो कोई वायरस है, इन्फेक्शन है, कुछ भी हो। मैंने सभी प्रकार की बीमारियों पर इसका प्रैक्टिकल किया हुआ है। एक दो बीमारी जो ज़्यादा जानलेवा बीमारी होती है उनको छोड़ करके मैंने लगभग सभी बीमारियों के प्रैक्टिकल मैंने इस रेकी शक्ति से किया है। मैंने ऐसी ऐसी बीमारियों का इलाज किया है जो बड़े बड़े हॉस्पिटल से, डॉक्टर से वो बीमारियां ठीक नहीं हुई और हमने उनको रेकी से ठीक किया है। ये एक सबसे चमत्कार से ये कम नहीं है। दोस्तों, मैंने ऐसे ऐसे चमत्कार इस रेकी से देखे हैं मैंने मेरी आंखों से, जिनका आज का साइंस कभी भी इस रेकी की पावर तक नहीं पहुंच पाएगा। मेडिकल साइंस इसके सामने जीरो है, कुछ भी नहीं है, जितना पावरफुल सिस्टम ये रेकी का होता है। इसको मैं 10-15 साल से यूज़ कर रहा हूँ और मैंने लगभग हर प्रकार की बीमारी पे इसको यूज़ किया है और सभी बीमारियाँ सभी प्रकार की ठीक हुई हैं। टाइफाइड है, टाइफाइड को केवल 36 घंटे के अंदर हम रेकी से बिल्कुल ठीक कर देते हैं। ऐसे कन्फेड है, कन्फेड एक कान के पास इधर ट्यूमर सा हो जाता है, उस ट्यूमर को हम 24 घंटे के अंदर 2 रेकी करने से ही वो कान का इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है, वो ट्यूमर जो कान का कन्फेड बोलते हैं वो ठीक हो जाता है। अगर कान बहता है किसी को, मैंने 4 दिन में जो सालों से सालों से कान बह रहे हैं, डॉक्टरों से इलाज भी करवा लिया, डॉक्टर ने उनको ऑपरेशन के लिए बोल दिया, उन पेशेंट को मैंने कान के पेशेंट को केवल 4 दिन रेकी दे दे कर, और एक नहीं ऐसे सैकड़ों पेशेंट मेरे नोटिस में है मेरे इलाज के, उनके मेरे पास नंबर भी है। आप भाई कोई किसी का अगर पूछना चाहता है मैं उनके नंबर दे सकता हूँ आपको, आप उनको फ़ोन करके पूछ सकते हैं। दोस्तों इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है, ये 100% एक साइंस है, एक आधुनिक बहुत ही ज़बरदस्त एक इलाज करने का तरीका है। बहुत सी मानसिक बीमारियां ऐसी होती जो डॉक्टर से बड़े बड़े हॉस्पिटल से ठीक नहीं हुई, उनको हमने 15 मिनट में उन बीमारियों को ठीक किया है और ऐसे ठीक हुए हैं। ऐसे ऐसे पेशेंट जिनके ट्यूमर था गले के ऊपर और दोनों कानों के बीच में, वो बहुत 3-3 4-4 महीने से डॉक्टरों से इतनी बड़ी हॉस्पिटल में नाम नहीं लेना चाहता, उससे उस पेशेंट का वहाँ खांसी बंद नहीं हो रही थी और मैंने उसको 24 घंटे में उसकी खांसी को बंद कर दिया इस रेकी शक्ति से, और 3 महीने का उसका ट्यूमर 70% छोटा हो गया रेकी शक्ति से। ये चमत्कार रेकी के मैंने मेरे आँखों से मैंने ये प्रैक्टिकल मैं देख रहा हूँ। ऐसे मैं हर प्रकार की बीमारी का इलाज रेकी शक्ति से करता हूँ। लेकिन कुछ भाई चाहते हैं, हर आदमी रेकी को जानता नहीं है। हिंदुस्तान में, हमारे भारत देश में 95% लोग नहीं जानते रेकी और हिप्नोथेरेपी क्या होती है, ये क्या तरीका होता है एक इलाज करने का। दोस्तों कुछ भाई ये इन चीज़ों को नहीं समझते, वो बार बार मेरे कमेंट करते हैं, आप हमें देसी जड़ी बूटियाँ बताओ, देसी इलाज, घरेलू इलाज बताओ। तो मैं आज उन भाइयों के लिए देसी इलाज के का जड़ी बूटियों से इलाज के लिए मैंने एक नया चैनल बना लिया है जिसका नाम है फ्रीडम फ्रॉम डॉक्टर। आपको डॉक्टरों से पूरी तरह से आप मैं चाहता हूँ आप बीमारी से दूर रहें, डॉक्टरों से दूर रहें। केवल आप कुछ सावधानियाँ और देसी जड़ी बूटियों से लेकर आप बड़ी से बड़ी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। और ये ठीक हमने किया है, हज़ारों पेशेंट को देसी जड़ी बूटियों से ठीक किया है। ऐसे ये पीलिया की बीमारी है, ऐसे गठिया की बीमारी है, ये किसी डॉक्टर से बहुत साल साल लोगों ने इलाज किया लेकिन उनका गठिया को ठीक नहीं कर पाए, और हमने इन देसी जड़ी बूटियों से उनका गठिया को ठीक किया है।
तो दोस्तों आज का हमारा विषय है पीलिया के बारे में। दोस्तों पीलिया एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है। ये एक वायरस के कारण से हमारे शरीर के अंदर ये घुसता है ये वायरस, और हमारे लीवर को इन्फेक्टेड करता है। दोस्तों हमारे शरीर का मेन इंजन होता है लीवर हमारा। इस लीवर के बहुत काम होते हैं और ये काम करना बंद कर देता है तो पूरा शरीर का सिस्टम बैठ जाता है, पूरा शरीर काम करना छोड़ देता है। दोस्तों ये हमारा दैनी साइड के अंदर हमारी जहाँ ये पसलियाँ ख़त्म होती हैं, यहाँ इसके नीचे एक इतना बड़ा एक अंग होता है लीवर। ये लीवर हमारे खाने के अंदर जो हम जहर खा रहे हैं, हर प्रकार के खाने में आज जहर मिला हुआ है, पेस्टिसाइड मिला हुआ है, कोई भी फ्रूट, सब्जी, अनाज आज इन जहर से मुक्त नहीं हुआ है। क्योंकि लोग जमीन जो खेती में किसान लोग हैं, स्प्रे छिड़कते हैं, कीटनाशक स्प्रे करते हैं, खरपतवार नाशक छिड़कते हैं, रासायनिक खाद छिड़कते हैं, सब्जियों में कीटनाशक दवाई छिड़कते हैं, फलों पर कीटनाशक छिड़कते हैं, और भी कई प्रकार के ऐसे ऐसे केमिकल को होते हैं जिनको वो जल्दी पकाने के चक्कर में, जल्दी बड़ा करने के चक्कर में उनके अंदर इंजेक्शन ठूसते हैं, ऐसे केमिकल ठूसते हैं जिससे वो जल्दी जल्दी वो साइज में बड़ा हो जाए और पक जाए जल्दी। तो दोस्तों ऐसे ऐसे ये सभी प्रकार के जहर, ये सभी हम सब्जियों से, फ्रूट से, हर प्रकार की इन चीज़ों से हम हमारे शरीर में जा रहे हैं। ये सभी हमारे शरीर के अंगों को डैमेज कर रहे हैं, नुकसान कर रहे हैं और उसका धीरे धीरे हमारा शरीर वैसे तो लोहे से भी ज़्यादा मजबूत है, लेकिन क्या करे जब बार बार ऊपर से ये जहर हमारे शरीर के अंदर जाए चलता रहेगा तो शरीर भी एक दिन लोहा भी, जैसे लोहे को जंग और पानी मिल जाता है वो लोहा ख़त्म हो जाता है, ऐसे हमारा ये शरीर को बार बार ये पॉइजन खाने को मिलेंगे। इसके अलावा हम शराब पीते हैं, कई प्रकार की ड्रिंक्स जो आजकल चली हुई है, इन ड्रिंक्स में इतना पॉइजन होता है, इनको विदेशों में लेटरिन साफ करने के लिए भी यूज़ नहीं किया जाता और उन ड्रिंक्स को हम यहाँ भारत में पिया जाता है, उनको बड़े चाव से पीते हैं लोग, बहुत ही दिन में कई कई बोतल खाली कर देते हैं। ये जहर पी रहे हैं, कुछ दिन बाद उनको पता लगेगा, जब उनका लीवर किडनी बैठ जाएगा तब वो पछताएंगे, तब वो डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर बताएगा आपका ये पार्ट ख़राब हो चुका है, तब क्यों हुआ उसका कारण भी बताएगा डॉक्टर, तब वो पछताए। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। तो दोस्तों समय बीमारी आने से पहले आप सावधान रहें, ऊटपटांग चीज़ें ना खाएं, ड्रिंक्स ना करें, बाज़ार का रेडीमेड फूड, छोला, बर्गर, पिज़्ज़ा, ये इस तरह की चीज़ सब अवॉइड कर दें। घर में बनाएं, कोई भी खाना है घर में बनाएं, शुद्ध बनाएं। ज़्यादा ये फैटी चीज़ें होती हैं, ज़्यादा लिमिट से खाएं, ज़्यादा उनका इस्तेमाल ना करें। शुद्ध साग सब्जी जो घरेलू, सबको धो करके उबाल करके अच्छी तरह साफ करके उनको खाएं, ताकि कोई किस्म का वायरस उसके अंदर है बाहर, वो आपके शरीर को इन्फेक्टेड ना करे। तो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं पीलिया की। ये पीलिया कई प्रकार का होता है, इसके कई वायरस हैं, ए, बी, सी और ई। जिसमें ए और ई वायरस है, ये हमें खान पान से और पानी जो हम पीते हैं, ये दूषित पानी पीने से, दूषित खाना खाने से, दूषित जगह रहने से ये हमारे शरीर में ये वायरस जाता है और हमारे लीवर को इन्फेक्टेड करता है। हमारे लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है और लीवर काम करना हमारा कम कर देता है। इसके बाद में धीरे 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 हमारे शरीर के अंदर पीलापन आता है, आँखों में पीलापन आ जाता है, कमज़ोरी आ जाती है, बहुत चलने फिरने लायक नहीं रहता आदमी, हिम्मत हार जाता है, सांस फूलने लग जाती है। ये पीलिया बहुत खतरनाक है। इसके दो वायरस और ज़्यादा खतरनाक हैं, ए और ई का आसानी से आप घर बैठे ही कुछ 2-4 दिन में, एक हफ्ते में आप पूरी तरह से उसको ठीक कर सकते हैं। लेकिन बी और सी जो वायरस है, ये आपको डायरेक्ट नहीं लगता, खाने से नहीं लगता, ये आपके शरीर में इंजेक्ट किया जाता है। वो इंजेक्ट किस तरह से होता है, जैसे हमारे कोई नीडल लगी है, वो नीडल अगर किसी हेपेटाइटिस पीलिया का जो हेपेटाइटिस बी होता है या सी होता है, अगर उसकी नीडल को दूसरे आदमी की नीडल को पिंच अंदर लगती है, सुई जो अंदर जाती है मांस के अंदर, उससे वो वायरस हमारे शरीर के अंदर फैल जाता है। और इस तरह से ये मेल और फीमेल के कनेक्शन से भी आपस में फैल जाता है। और भी जैसे कोई टूल्स वगैरह हॉस्पिटल में, जैसे कोई पेशेंट गया हुआ है हेपेटाइटिस बी का, उसको इंजरी हुई है, उसमें स्टिचिंग वगैरह काट फांस जो भी डॉक्टर करते हैं वो टूल्स ही इस्तेमाल करते हैं। अगर उन टूल्स को अगर सही प्रकार से बॉयलिंग वगैरह उसकी साफ़ सफाई नहीं की जाए तो वो वायरस उस टूल के द्वारा दूसरे पेशेंट को अगर वो टूल इस्तेमाल किया जाता है तो वो वायरस उसके अंदर घुस जाता है। इस तरह से ये बी और सी का वायरस हमें खानदानी जो जैसे कोई माता है उसके पेट में बच्चा है, अगर उसको हेपेटाइटिस बी या सी हो गया तो ये समझो उसके जो पेट में बच्चा है उसको भी ये वायरस जाने का पूरा चांस होता है। ऐसे ये हमारे शरीर से दूसरे में फैलने का चांस होता है। ये तरीके मैंने दोस्तों बताए ये पीलिया होने के कारण। इन कारणों से ये पीलिया होता है। इन कारणों से बचा दें, अवॉइड कर दें, आपको पीलिया नहीं होगा, ये गारंटीड है। अब दोस्तों जिसको पीलिया हो गया, सब कुछ कर लिया लेकिन पीलिया हो चुका है, अब उसका क्या करें? तो उसका मैं देसी समाधान बहुत ही कम पैसे का फ्री में, जो प्रकृति ने हमें वरदान के रूप में हमारे भारतवर्ष की धरती पर हर जगह उपलब्ध है और कोई पैसा, एक पैसा लगने की ज़रूरत नहीं है, फ्री में आपका पीलिया ठीक कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहला एक देसी दवा मैं बताता हूँ। मैंने ये मेरा जो प्लाट है, फार्म है, इसमें मैंने सैकड़ों प्रकार की ये आयुर्वेदिक औषधियाँ, जड़ी बूटियाँ मैंने सालों से लगा रखी है। मैं लोगों को देता हूँ और लोगों की बीमारियाँ ठीक होती हैं। इससे लीवर का सबसे एक नंबर की दवाई मैं आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ एक पौधा, एक सेकंड का मैं आपका टाइम लेता हूँ। इस पौधे को निकालने से नीचे ज़मीन में से निकालता हूँ मैं। दोस्तों ये देखो, ये पौधा है, इसकी मिट्टी को मैं झड़का देता हूँ थोड़ा सा, इसमें मिट्टी लगा हुआ है, ये झड़क चुका है। अब मैं आपको बिल्कुल नज़दीक से करके दिखाता हूँ ये पौधा क्या है। आप देख रहे हो इसके ऊपर देखो ये बीज लगे हुए हैं, नीचे बाजरे के दाने जितने बड़े साइज में ये बीज लगे हुए हैं। उल्टा करके देखो, इसके पत्ते सामने से हरे रंग के हैं, गोलाई आकार के हैं। इसको बोलते हैं भूमि आंवला। जैसे आंवले का पेड़ होता है, पूरी टहनियों पर आंवला लगा होता है, ऐसे ही यही आंवला, छोटा आंवला, ये इसके पूरी टहनी के ऊपर पत्ते के नीचे आप देखते हैं। ये देखो, आपको और नज़दीक से करके दिखाता हूँ मैं। ये देखो, ये पूरा ये बीज आंवला का इसके अंदर ये लगा हुआ है। ये इसकी पहचान दोस्तों, लोग इसको खरपतवार समझते हैं, लेकिन दोस्तों ये खरपतवार नहीं, ये एक बहुत ही चमत्कारी जड़ी बूटी है और आपके लीवर को, किडनी को ये एक टॉनिक का काम करता है। आपके लीवर को पूरी तरह से ये अकेला, इसमें इतनी शक्ति होती है जो आपके लीवर को पूरी तरह से ये ठीक कर देती है। दोस्तों अब मैं बताता हूँ दूसरी एक औषधि और है, उसका तरीका मैं बताता हूँ। ये औषधि मेरे पास ही है नीचे, क्योंकि ये सब औषधियाँ मेरे नीचे लगाई हुई हैं।
दोस्तों इसकी दूसरी औषधि है, ये देखो, इसका नाम है पुनर्नवा। इसको उल्टा करके देखेंगे आप, इसको पत्ते देखो, इसके पत्ते सफ़ेद रंग के हैं। इसको उल्टा करके और आप सीधा करके देखेंगे, इसके पत्ते हरे रंग के, ये टहनी हरे रंग की। ये एक किस्म की बेल होती है, एक खरपतवार जो हमारे खेतों में होता है जिसको सांटी बोलते हैं। ये सांटी का रूप है, लेकिन ये खरपतवार नहीं है जो खेतों में होता है, वो सांटी नहीं है। ये सांटी का साइज 8-8 7-7 फुट लंबा फैल जाता है। वो सांटी 2 फुट की, 3 फुट की, 2.5 फुट की, 1.5 फुट की इतनी होती है। और उसके पत्ते ऐसे मोदा करोगे इसको, ऐसे सफ़ेद दिखाई नहीं देंगे। ये हरे रंग के, ये सामने से पीछे से सफ़ेद रंग का ये इसकी टहनियाँ होती हैं और यहाँ ऊपर गुलाबी रंग के इस पे फूल लगते हैं। दोस्तों इसको बोलते हैं पुनर्नवा। अब इन दोनों को आप, ये पुनर्नवा और ये भूमि आंवला, इन दोनों को ले लें और इन दोनों को छोटे छोटे टुकड़े करके मिक्सी में डाल करके आप इसका बिल्कुल बारीक पीस लें, चटनी बना लें और उसमें एक गिलास आधा गिलास पानी डाल दें और इसको पूरी तरह से उसके अंदर छान करके और उसको सुबह खाली पेट पी जाएं। अगर आपने ये एक हफ्ता ये सिर्फ ये दो चीज़ पी लिया, आपका पीलिया पूरी तरह से जड़ से ख़त्म हो सकता है। दूसरा एक उपाय और बताता हूँ मैं, जो पीलिए का रामबाण उपाय है, वो भी जो हमारे आपने देखे होंगे अरंड, यहाँ मेरे पास नहीं है, थोड़ा दूर है अरंड, मैं उसके पास ले चलता हूँ आपको, उसको दिखाता हूँ। उसके अरंड के 4-5 पत्तों को आप तोड़ें, उसका रस निकालें, मिक्सी में अच्छी तरह पीसें उसको और उसका रस निकाल लें। खाली पेट 20-25 ml उसका अरंड का पत्तों का रस आप पी लें, आपका पीलिया एक हफ्ते में पूरी तरह से गायब हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से हमें पीलिया से ये 3 जड़ी बूटियां ही आपके पीलिया को बिल्कुल ठीक कर देती है। दोस्तों पीलिया होने के कारण मैंने आपको बता दिए, ये उपाय बता दिए। इससे परहेज आपको ज़्यादा तला हुआ खाना, ज़्यादा मीट मसालेदार ये सब्जियां, ये जो भी खाते हैं आप मीट वगैरह, ये इसको अवॉइड करें और सिंपल शुद्ध सब्जी खाएं और सिंपल आहार खाएं।
प्रोटीन खाएं। इसमें चने की दाल का प्रोटीन, चने का इस्तेमाल कम कर लें। दूसरी प्रोटीन, क्योंकि ये डाइजेशन में थोड़ा सा हार्ड पड़ता है, मूंग की दाल खाएं, मसूर की दाल खाएं, हरी सब्जी खाएं, पत्तेदार सब्जी खाएं, लौकी, घिया, तोरी, जितना भी ये सब्जियां आप खा सकते हैं और उसमें आपको कोई नुकसान नहीं होगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। कल मैं बताऊंगा आपको अगली बीमारी के बारे में जो हमारे किडनी, लीवर और हार्ट से संबंधित है, उसको जिसको हमारे पैरों में सूजन आ जाता है, हम अगले वीडियो में उसके बारे में बताएंगे। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को एक दूसरे के पास शेयर ज़रूर करें ताकि किसी भाई का और का भला हो सके। दोस्तों नमस्कार।